तो गाइस जिसके आज यहां पिए noise के तरफ से noise की bots and one pro एक TWS आ रही है basically मैं कहूं तो काफी एक better यहां पे performance के साथ में low price budget में अगर आप कोई TWS लेना चाहते हैं तो definitely यह आपके लिए good product हो सकती है but considering point यहां पे एक negative points है जो कि मैं उसको छोड़के अगर कहूं तो सारे बेस्ट है क्या वो negative points मैं आगे चल के आपको share करूंगा बड़ उससे पहले मैं बता दूँ अगर आप इसी तरह take unboxing tutorial के विडियो के लागा हमर कुछ free of cost giveaways आती है उसमें participants रहना चाहते हैं तो हमाने नीचे टेली क्या है कर लिए को वहां पे जुझे है वहां पे हम lots of coupons and deals related offers भी provide करते रहते हैं so next से जाते हैं इसको सारे positive and negative features को अब सब्सक्राइब यहां पे बात करूं इसके looks तो देखिए के clear crystal sounds enjoy कर पाएंगे the next one is यहां पे power and battery backups की बात को हूँ तो as per complete claim यहां पे totally आपको 60 hours की backup का यहां पे claim मिलता है but यह totally depend करेगी आपकी uses के ऊपर next जो options है मुझे हैं पे तोछी से disappointing features लगी वो है isके driver related यहां पे मिल लेगी है आपको 11 mm की driver जो की मेरे ख्यास से sound boosting and यहां पे अच्छा का से bass level enjoy करने के लिए मैं को हूँ तो थोड़ा सा यहां पे performance आपको low दीखने को मिल सकती है जैसा कि अब यहां पे 12 and 13 mm की driver में जो expected किया थी है उस तरह की quality तो आपको नहीं मिलेगी बट डाफिनेटली आप और as usual यूज़ करने के अगर प्रस्पेक्टिप से लेना चाते हैं तो 11 mm driver भी quite good है नेक्स्ट राइक गेमर्स के लिए options जिसमें मिल लेगी है 40 MS kilo latency options तो यहां पे यहां पे होने वाली है बट यहां पे जैसके मैंने कहा ठाट है driver तो यहां पे एक जो boosting level होता है ना sound में वह थोड़ी से यहां पे आपको disappointing लग सकती है यहां पर मिल लिए total 4 quad mics with ENCE options इच earbuds में आपको 2 mics मिल लाए है तो यहां पे एक environmental related जीतना noise है उसको भी cancel होकर के आपको giving the call conversation काफी clear यहां पे expectation आप इसमें रख सकते हैं यहां मिल यह dual pairing के options तो यह एक काफी अच्छा कासा and useful options में कहूंगा at a time अगर आप अपने phone के साथ में tap या फिर आपने laptop PC के साथ connected रहना चाते हैं तो काफी अच्छा कासा है अपने accordingly choice में है तो इसको आप choice कर सकते हैं latest Bluetooth connectivity भी run कर रही है IPX 5 की resistance है AI की voice assistance support यहां पे आपको मिल लिया रही है आतर साथ यहां पे uninterrupted and यहां पे मैं कम हूं तो एक hazard free connectivity के लिए hyper sync technology यूज़ हो रही है तो काफी एक अच्छा options मिल या रहा है जो कि आपको एक hazard free performance प्रफॉमेंस प्रफॉमेंस प्रवाइड करेगी during दिल आपकी using उसमें यहां यहां पे रिसेंट्ली अभी मैं कुछ गीवबेस लाने वाला हूं जैसे कि मैंने कावा था उसके बार में ज्यादा जनल कारी के लिए telegram को ज्वाइन कर लिएगा so guys क्या इसको purchase करना सही होगा या फिर avoid करना तो then definitely मैं उनके लिए recommend करूँगा के साथ में अगर आप gaming enjoy करना चाहते हैं बट हाँ जहां पे अगर आप बूस्टिंग लेवल आपके लिए उतने माइन नहीं रखती है तो definitely इसको ट्राय कर सकते हैं after the using experience back to back channel पर आपको सारे इसके reviews मिल आएंगे उन सबको देखने के लिए बिल आपको मस्पेस करक्र खेगा इसका अगर आप buy करना चाहते हैं तो link निचे description में आपके लिए अब इक लिए बस इतना इतने नेक्स व्यूस में कुछ होने हैं अपके से साथ तो till now thanks for watching this video